नमस्का दोस्तों मेरा नाम डॉक्टर नगिंदर आदव है आज हम आपके मैकाउस की सीरीज कवर करने जा रहे हैं जिसमें मैकाउस की जितनी भी स्पीसिज पूरे इंडिया के अंदर या वर्ल्ड के अंदर पाई जाते हैं हम एक एक स्पीसिज को कवर करने कोशिश करेंगे हमारी जो पहली स्पीसिज है वो है रैड टेल ब्लैक काकाटू यह जो स्पीसिज है पूरे वर्ल्ड के अंदर आप इमान के चलिए बहुत ही रेर है यह आपको शायद यह नेचर के अंदर भी शायद आपको कहीं नी मिलेगा देखने से यह आपको जातर एविरी के अंदर यह ब्रेटिंग फारम के अंदर आपको देखने को मिलेगा है क्योंकि नेचर के अंदर आप इमान के चलिए जिनकी जिन संग काफी कम रह गई है आप जो मेरे सामने देख रहे हैं चाल्स है एक जेंस है यह जो दोनों है लेल सही है बहुत ही खूबसूरे था इनकी जो एज है एक साल के करीब है यह नहीं आप ही कह सकते हैं यह बेवी है छोटे बेवी है फुली टेम्ड है लेकिन मैं इनको खोल करके नहीं दिखा पाऊँगा वैसे ही fully tamed है अपना नाम अच्छे से जानते है और fly करने पर अपना नाम लेने पर आ जाते हैं अब बात आती है इनकी diet के अंदर, diet के अंदर हम इनको क्या देते हैं सबसे पहले आप देखिए हम इनकी जो cage की location करें इनको हम हमेशा cage के अंदर ने रखते हैं इनको सिरफ 2-4 घंटे के लिए cage में रखते हैं बाकि हम इनको natural environment एक setup अपने दे रखा है हम उसको भी cover करने कोशिच करेंगे लेकिन आप इसकी video में देखें जो इसकी minimum requirement cage के अंदर है इसमें आप देखें पर्चीज पर्चीज हमने इसको natural purchase हमने एक wooden का दिया है और एक अर्टिफिशल पर्चीज है पर्चीज के ओपर बैठने का आप देखेंगे जैसे यह अपने nails की trimming क्योंकि पर्चीज के बैठने से कैसकी nails की trimming होते रहेगी क्योंकि इनके जो नेलस हैं आपटमेटिक बहुत जादा बढ़ते हैं यदि हम इसको इस तरह की परचिस प्रोवाइड नहीं करेंगे तो इनके एलस जादा बढ़ने से हमें नुकसान पहुचा सकते हैं यह अपनी बोड़ी को भी नुकसान भचा सकते हैं नेल्स की ट्रेमिंग करने के लिए नैच्रल पर्चिस होना चाहिए, दूसरा आपको पता है कि यह थोड़ा सा एनरजेटिक होते हैं, इनको टॉइस की विजार जरूत होती है, हमने देखे इनको वुड़न टॉइस दिया है, और यह जो टॉइस है, एक हफते से ज्यादा बि कर दिया है, यह एक हफते के अंदर इस पूरे जो टॉइ है, इसको डिस्ट्रॉइ कर देंग, उसको चेंज करना पड़ेगा, अब बात आती है, केज की डिजाइनिंग की, केज दिजाइनिंग आपके सामने हैं, दूसरा जो है, इसमें देखिए, फीडिंग के बाउल की ल यह बहार से आपने इस तरीके से आपने इसका ओपन करना है, आपने इसमे पानी डालना है और इसको बंद कर देना है, यह इसका डिजाइनिग इस तरीके से, से इसी तरीके से में फूर्ड का दिया है, यह देखिए, यह हमने इसके अंदर फूर्ड डाला, अब फूर्ड बाद हम इसको इसमें वापस जला और यह बाहर से ओपनिंग है यह लिए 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 तो बर्ड को कम से कम डिसर्प करें उसका जो फीड है बाहर से ही उसके अंदर लोकेट कर देते हैं केज में कोई गंदगी नहों उसके लिए आप देखें केंदर जो लीचे है प्रे करेल से देखें बुर्ड की डाइड इसके लिए बहुत जादा इमपॉर्टेंट है क्योंकि रियर ब्रीड से इनकी डाइड बहुत जदा वैल्-भैलेंस सो नी चीड उसके लिए हम डाइट मापको दिखाते हैं च़्या क्या वालनेट्स यह जो है अकरोट आप कह सकते हो इनको बहुत पसंद होता है तो आप इनकी डाइट के अंदर आप इमान के चलीजिए दिन में चार से पांच बार एक नोट आप पानी विगो करके सूखे भी ऐस सच आप इनको दे सकते हैं इनको काफी पसंद है यह सब चीजिए और आप एक कैसे तो विटामीन का खजाना है है यह सब जीए क्योंकि इनको नर्ट्स वगयर है इनकी क्योंकि जब तक आफ इनको बैलंस डाइट नहीं दोगे जिसमें विटाविन प्रोटीन नहीं तो इनके बाड़ी में डिफिशेंस होगी तो इसलिए वैल बैलेंस मेंटें डाइट देने इनके लिए बहुत तो इनको जो जो डाइट में यह नट्स देते हैं यह नियुक्त पाफी पसंद है हमने जो इनका डाइट का रूटीन बनाया है दिन के अंदर एक बार स्प्राउट्स देते हैं क्योंकि डेली क्या है सीड्स 30 परसेंट बाकी जो स्प्राउट्स वगरे हैं एक दिन वेजटेबल एक दिन फूट्स एक दिन स्प्राउट्स यह सब जो है रूटिली हमने इनका टाइम्टेबल सेट अप किया उसे के साब से इनकी डाइट को मैंटेन किया हुए यानि हमने प्रॉपर इंका पने पालती है कि वीडियो पहले गया पाला चाना है यह जो को सुखा कर्के पैलेट सब्स हैं तो यह वीड़ियो ईसरोगा में भीचलेल कोड़ी आपक्रिज सेटेंविल की हैं इनकी डाया को मीन अनलचना होते हैं हको जो सकाल धक्क्रियों एकmost सब्साद रिए इनकी आव करके देते हैं उमीद करता हूँ कि आपको मेरे वीडियो पसंद आया वह यदि आपको मेरे वीडियो पसंद आया तो प्लीज मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए भन्यवाद